दोस्तो आज की हमारी वीडियो कोरियंडर धनिय के उपर है आज की वीडियो में आपको धनिया उगाने का आसान और कारगर तरीका बताएंगे नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है करमवीर आप देख रहे हैं आपका प्यारे यूटूब चैनल रूफटॉप गार्डनर करमवीर चलिए जानते हैं सब्सक्राइब किजिए रूफटॉप गार्डनर करमवीर चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटस्ट गार्डनिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सबसे पहले आप एक कपड़ा ले अब इस कपड़े में धनिये के बीजों को डाल कर कवर करें हमें साबू धनिये को दो पार्ट में डिवाइड करना है कोरियंडर धनिये के बीजों को कपड़े में डाल कर कवर कर दें जैसा आप देख रहे हैं अब किसी बेलन या लकडी की हेल्प से हलके हातों से इसे रब करें जैसा आप देख रहे हैं ऐसा करने से आपके कोरियंडर धनिय के सीड्स आसानी से दो पार्ट में डिवाइड हो जाएंगे आपको हलके हातों से ही कोरियंडर धनिय के बीजों को रब करना है जिससे आसानी से आपके कोरियंडर धनिय के सीड्स दो पार्ट में डिवाइड हो जाएंगे दोस्तो कोरियंडर धनिया को दो पार्ट में डिवाइड करने से ये तेजी से ग्रो करेगा और काफी हेल्दी और काफी घना होगा अब आपको कोरियंडर धनिया ग्रो करने के लिए पोटिंग मिक्स बनाना है आपको 55-60% कोकोपीट लेना है आपको कोकोपीट को डारेक्ट इस्तेमाल नहीं करना है इसे कुछ देर पानी में भिगो कर फिर पानी से निकाल कर इस्तेमाल करना है जैसा आप देख रहे हैं हमने लगबग 55-60% कोकोपीट ले लिया है अब आपको इसमें सेकंड इंग्रीडियेंट मिलाना है सेकंड इंग्रीडियेंट है कमपोस्ट अब आपको लगबग 40% कमपोस्ट लेना है आप काउडंग कमपोस्ट या वर्मी कमपोस्ट किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं थर्ड इंग्रीडियेंट है नीम की खली अब आपको इसमें लगबग 5% नीम की खली का पाउडर एड़ करना है एक बार मैं दोबारा आपको तीनों इंग्रीडियन्ट का रेशो बता देता हूँ हमने 55-60% कोको पीट लिया है 40% वर्मी कमपोस्ट और 5% नीम की खली का पाउडर लिया है तीनों चीजों को अच्छे से मिक्स करें हमारा धनिया ग्रो करने के लिए पोटिंग मिक्स त्यार है अच्छे से इस मिक्सटर को मिक्स करें हमारा पोटिंग मिक्स त्यार है अब इस पोटिंग मिक्स को मिट्टी के कंटेनर पोट में डालेंगे अगर आपके पास मिट्टी का गमला पोट नहीं है तो आप प्लास्टिक या सिमेंट के पोट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं प्लास्टिक या सिमेंट के गमले में आपको 2-4 ड्रेनेज होल जरूर करने होंगे हमने मिट्टी के पोट में हमारा पोटिंग मिक्स डाल दिया है अब इसमें कोरियंडर धनिये के बीज डालेंगे जैसा आप देख रहे हैं दोस्तो धिनिया ग्रोग करने के लिए आप जितना चोड़ा गमला लेंगे उतने अच्छे से आपका धनिया ग्रोग करेगा बीजों को फैला फैला कर डालें एक जगे सभी बीजों को ना डालें अब इन बीजों को हलके सोयल मिक्स से कवर करेंगे बीज की मोटाई से दोगुना सोयल मिक्स से इसे कवर करें अब किसी फुवारे, शोवर की मदद से इसमें हलका पानी डालेंगे और पोर्ट गमले को किसी shaded area में shift करेंगे जैसे green net के नीचे या किसी छज्जे के नीचे अब आपको इसका result अपडेट दिखाते हैं अफ्टर थ्री डेज, ये देखो दोस्तो हमारे सीड जर्मिनेट होने लग गए हैं अब बस आपको इसमें टाइम टाइम पर हलके पानी का स्प्रे करना है जैसे ही पोर्ट की मिट्टी ड्राई सूखी दिखे, हलके पानी का स्प्रे करें अफ्टर फॉर डेज, ये देखो दोस्तो हमारा धनिया अच्छे से ग्रो कर रहा है, कुछ सीड जर्मिनेट होना भी बाकी है आफ्टर फाइफ डेज, हमारे लगबग 90% सीड जर्मिनेट हो चुके है आफ्टर शिक्स डेज, हमारा कॉरियंडर धनिया अच्छे से ग्रो हो रहा है बस आपको टाइम टाइम पर मिट्टी सूखने पर हलके पानी का स्प्रे करना है जर्मिनेट जर्मिनेट हो पर मिट्टी सूखने का स्प्रे का स्प्रे करना है 15 दिन हो चुके है हमारा कोरियंडर धनिया हर्वेस्टिंग के लिए त्यार है हर्वेस्ट करने के बाद धनिया दोबारा ग्रो करता है आप 3-4 बार इसे हर्वेस्ट कर सकते हैं दोस्तो इसके अलावा हमने बड़े पोट में भी धनिया उगाया है जैसा आप देख रहे हैं क्या जबर्दस्ट धनिया ग्रो हुआ है धनिय के लिए जितना चोड़ा गमला होगा उतने अच्छे से धनिया ग्रो करेगा धनिय का साइज और क्वाल्टी आप देखी सकते हैं इसमें बहुत अच्छी स्मेल आ रही है चलो दोस्तो अब धनिया हर्वेस्ट करते हैं कोरियंडर धनिया हर्वेस्ट करने के बाद दोबारा ग्रो कर जाता है आप 3-4 बार आसानी से इसे हर्वेस्ट कर सकते हैं धनिया खाने में जितना स्वादिष्ट होता है आपकी शेहत के लिए उतना ही फाइदे मंद भी होता है आप जरूर से इसे अपने गार्डन में उगाएं और ओर्गैनिक हरा धनिया खाएं ये देखो दोस्तों क्या लाजवाब कॉल्टी है 100% ओर्गैनिक चलो दोस्तों अब जल्दी से इसे हार्वेस्ट कर लेते हैं धनिया को शुष्क और ठंडी जलवायू पसंद होती है आप इसे सर्दी के मोसम में उगाएं सर्दी के मोसम में धनिया असानी से ग्रो हो जाता है दोस्तों हमने बड़े पोर्ट में लगे धनिया को हर्वेस्ट कर लिया है अब छोटे गमले पोर्ट में लगे धनिया को हर्वेस्ट करते हैं धनिये को सर्दी का मोसम काफी पसंद होता है सर्दियों में ये असानी से ग्रो हो जाता है सर्दी में आप इसे लगबग 2-4 गंटे की सनलाइट धूब जरूर दिखाएं धनिया कोरियंडर एक बहु मुले मसाले वाली फसल है धनिये के बीज और पतिया भोजन को सुगंदित और स्वादिष्ट बनाने के काम आती है दोस्तो कोरियंडर धनिया बहुत असानी से ग्रो हो जाता है आप जरूर से इसे अपने गार्डन में उगाएं और फ्रेश और ताजा धनिया खाएं दन्यवार दोस्तो उमीद है आपको वीडियो पसंद आए पसंद आए तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू